News room live sponsored by Chandragupta academy, top floor, Rama Govind palace, Rewa.
नमस्कार, विन्ध्या टाइम्स में आपका स्वागत है। प्रदेश और विंध्य की चार बड़ी खबरों के साथ आपके बीच हाजिर हुए हैं। सबसे पहले Madhya Pradesh की बड़ी खबर। Madhya Pradesh में पोषण आहार गड़बड़ी को लेकर सियासी संग्राम जारी है। दिल्ली के उप मुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया के ट्वीट पर नरोत्तम मिश्रा ने पलटवार किया है। पोषण आहार आहार गड़बड़ी को लेकर अब तमाम राजनीतिक दल इस पूरे मसले पर अपना अपना पक्ष रख रहे हैं, इस पर उतर आए हैं। और नरोत्तम मिश्रा ने कहा है कि गाड़ी नंबर में गड़बड़ी विभाग की आई है, टाइपिंग मिस्टेक के कारण ये गड़बड़ी हुई है। उन्होंने ये भी कहा कि बीजेपी ने दोबारा सहायता समूह को काम दिया था, उसके पहले जब कांग्रेस की सरकार थी तो उन्होंने ठेकेदारों को दिया था। तमाम तरह की बातें थी और उन्होंने कहा एक हफ्ते में विपक्ष के सभी सवालों के जवाब मिल जाएंगे। लेकिन सवाल यह है कि क्या घोटाला नहीं हुआ है। यहीं Madhya Pradesh में महिला बाल विकास विभाग द्वारा आंगनबाड़ियों में जो टेक होम राशन की सप्लाई को लेकर सीएजी ने जो रिपोर्ट दी थी उस पर भी आ, सरकार के मंत्री ने कहा था कि ये अंतिम रिपोर्ट नहीं है। पूर्व मुख्यमंत्री कमलनाथ ने इस पर सवाल उठाए थे। उन्होंने सोशल मीडिया पर लिखा था कि शिवराज जी का Madhya Pradesh के पोषण आहार महाघोटाले पर आखिरकार तीन दिन के चिंतन के बाद मौन टूटा। जो डॉक्टर नरोत्तम मिश्रा ने कहा उस पर इन्होंने काउंटर किया। अफसोस आज भी उन्होंने इस पर कुछ नहीं कहा। पोषण आहार के उत्पादन, परिवहन, वितरण से लेकर गुणवत्ता पर सामने आए फर्जीवाड़े पर कुछ भी नहीं बोला। इसकी जांच पर कुछ नहीं कहा, दोषियों पर कार्रवाई को लेकर कुछ नहीं कहा, जिम्मेदार जिम्मेदारी तय नहीं की अब तक। तमाम ये आरोप लग रहे हैं, जो गाड़ियों के नंबर थे वो दूसरे थे, लेकिन टाइपिंग मिस्टेक मिस्टेक जो बताया है सरकार की ओर से, डॉक्टर नरोत्तम मिश्रा ने जो चीज़ें कही है, ये सब कुछ अब कैसे साफ हो पाएगा, कौन सी जांच होगी। आश्चर्य है कि कांग्रेस सरकार के समय जिस सीएजी रिपोर्ट को आधार बनाकर भाजपा के नेता हंगामा मचाते आए हैं, वो आज इस महाघोटाले पर सामने आई सीएजी रिपोर्ट को खारिज करने में लगे हैं। ये तमाम कांग्रेस की ओर से ये आरोप लगाए गए हैं सरकार पर, लेकिन सबको इंतजार है कि आखिर इस मामले में अंतिम क्या रिपोर्ट है, क्या घोटाला हुआ है, कितने का घोटाला हुआ है। दूसरी खबर की बात करते हैं। ग्वालियर के जनकगंज थाना क्षेत्र में मानसिक दिव्यांग छात्रा से रेप का मामला सामने आया है। 16 साल की छात्रा कक्षा 10 में पढ़ती है। कोचिंग के 55 साल कोचिंग में 55 साल के प्यून ने उसके साथ तीन महीने तक दुष्कर्म किया। घटना के बाद वह गुमसुम रहने लगी। मां ने पूछा तो इशारों और टूटी फूटी भाषा में आप बीती बताई। मां ने आरोपी के खिलाफ केस दर्ज कराया। पुलिस ने भी लड़की के बयान लेने के लिए दिव्यांग पुनर्वास केंद्र के स्पेशल एजुकेटर रजनी मुंद्रा का सहारा लिया। आरोपी को गिरफ्तार कर लिया गया है। जनकगंज थाना क्षेत्र की रहने वाली थी लड़की, दसवीं की स्टूडेंट है, मानसिक रूप से दिव्यांग है, आम बच्चों की तरह स्पष्ट बोल नहीं पाती। वह पास ही स्थित कोचिंग पर सुबह शाम के समय पढ़ने जाया करती थी, जहां पर प्यून ने लड़की के साथ दुष्कर्म किया। बाद में उसने अपनी मां को ये बात बताई और फिर आगे की कार्रवाई हुई है। बहुत घृणित कृत्य है।
तीन महीने पहले पहली बार प्यून ने रेप किया था, उसके बाद लगातार जान से मारने की धमकी और तमाम चीज़ें चलती रही, लेकिन अब पुलिस ने आरोपी को गिरफ्तार कर लिया है। तीसरी खबर की बात करते हैं, सागर भोपाल में चार गार्ड्स की हत्या करने वाला सीरियल सीरियल किलर शिवप्रसाद धुर्वे अब सलाखों के पीछे है। रिमांड पूरी होने के बाद उसे मंगलवार को कोर्ट में पेश किया गया। इसके बाद उसे जेल भेज दिया गया। सीरियल किलर ने पुलिस को बताया कि उसे लोगों को मारने का मलाल है। उसके निशाने पर पुलिसकर्मी भी थे। उसे अफसोस भी है कि उसका सपना अधूरा रह गया। जेल लेकर जाते समय सीरियल किलर ने पुलिसकर्मियों के सामने भी कई राज खोले। ये बड़ी चुनौती बन गया था। सागर के बाद भोपाल में जब वारदात हुई उसके बाद गिरफ्तार किया गया। और सागर की तीन हत्याओं के मामले में कैंट, सिविल लाइन और मोतीनगर थाना पुलिस ने आरोपी को रिमांड पर लेकर पूछताछ कर ली है। वहीं गोपालगंज थाना पुलिस ने चैतन्य अस्पताल के पास हिम्बा हुबली रेस्टोरेंट से लैपटॉप और पर्स चोरी के मामले में आरोपी से पूछताछ की। पूछताछ के बाद सीरियल किलर को जेल भेज दिया गया है। हथौड़े से हमला किया था। संतावन साल के कल्याण सिंह लोधी को एक बजे से तीन बजे के बीच रात 27 अगस्त को उसने मारा था। उसके बाद पत्थर से सिर कुचला था। सागर में ही 29 अगस्त 2022 को शंभू दयाल दुबे ड्यूटी कर रहे थे। कॉलेज परिसर में 60 साल के थे। फावड़े से सिर पर वार किया था। 30 अगस्त 2022 को मंगल अहिरवार पर मार्बल के टुकड़े से भोपाल में एक सितंबर को वारदात को अंजाम दिया था। कुल मिलाकर अब पुलिस की गिरफ्त में है और तमाम चीज़ें कबूल कर रहा है। चौथी खबर की बात करते हैं। चौथी खबर रीवा से है। रीवा जिले में क्रूरतापूर्ण पिटाई का एक वीडियो सोशल मीडिया में तेजी से वायरल हो रहा। आज दोपहर के बाद ये वीडियो तमाम सोशल मीडिया पे आया। सूत्रों की माने तो गर्लफ्रेंड से मिलने आए युवक की युवती के परिजनों ने निवस्त करके पिटाई की। इस दौरान युवक को नग्न कर मुर्गा भी बनाया गया। तालिबानियों की भांति बर्बरतापूर्वक डंडों से पिटाई से पिटाई की गई। युवक रोता रहा, गिड़गिड़ाता रहा, पर दया नहीं आई। वायरल वीडियो के बाद एसपी नवनीत भसीन ने पूरे मामले की जांच रायपुर करचुलियान थाना प्रभारी उप निरीक्षक पुष्पेंद्र यादव को सौंपी है। एसपी ने बताया कि बुधवार को सोशल मीडिया पर यह वीडियो वायरल हुआ। घटना रायपुर करचुलियान थाना क्षेत्र की है। पुलिस की कई टीमें वीडियो की पड़ताल कर फरियादी को खोज रही हैं, जिसमें घटना की वस्तुस्थिति समझ में आई। वीडियो को सुनने पर ऐसा प्रतीत होता है कि पीड़ित युवक अपनी प्रेमिका से मिलने आया था, जिसकी भनक घर वालों को लग गई। ऐसे में आरोपी आरोपियों ने प्रेमी युवक को सुनसान जगह में ले जाकर गीले व पतले डंडे से उसकी पिटाई कर दी, नग्न कर पीटा, फिर उसे मुर्गा बनाया। पूरा वीडियो सोशल मीडिया पर है, तेजी से वायरल हो रहा, लेकिन कानून से बढ़कर इस तरह सजा देना, ये जो चीज़ें चल रही हैं, या तो कानून का डर नहीं है या ऐसी घटना करके सोशल मीडिया में डाल के लोग बेखौफ घूम रहे हैं, उन्हें कानून का डर नहीं है। लेकिन अब देखना है कि कब तक लोगों की गिरफ्तारी हो पाती है। तो ये थी विंध्य और प्रदेश की चार बड़ी खबरें। ऐसी तमाम खबरों के लिए आप बने रहिए विन्ध्या टाइम्स के साथ। बहुत बहुत धन्यवाद।
News room live sponsored by Chandragupta Academy, top floor, Rama Govind Palace, Rewa.